Hello friends, welcome to my channel. आप सभी कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सभी मज़े में होंगे। फ्रेंड्स, आज संडे है और संडे की सुबह जो है वो मुझे थोड़ा टाइम मिल जाता है अपने गार्डन में बिताने के लिए। और सुबह सुबह मौसम बहुत ही सुहावना हो रहा है क्योंकि बारिश की रिमझिम बूंदें गिर रही हैं, बादल आए हुए हैं। तो मैंने सोचा एक छोटा सा वीडियो जो है वो अपने गार्डन का भी शूट करके आपके साथ अपने गार्डन की हरियाली दिखाती हूँ फ्रेंड्स। तो आप देखिए किस तरीके से जब बारिश की बूंदें गिरती हैं और पत्तों पे वो ओस की बूंद के जैसी चमकती हैं तो कितने खूबसूरत लगते हैं पत्ते। सारे प्लांट्स इतने हरे भरे लग रहे हैं फ्रेंड्स। सावन का मौसम है और सावन में आपको पता है कि हरियाली ही हरियाली होती है चारों तरफ। और ये देखिए फ्रेंड्स, मॉर्निंग ग्लोरी कितना सुंदर इसका फूल खिला हुआ है। आप देख पा रहे हैं कितनी लंबी हो गई है और मैंने इसको ऊपर बांध दिया है तो इस तरीके से ये पूरी बढ़ रही है। और आप देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, ये सारा गार्डन जो है कितना हरा भरा लग रहा है। कुछ पुराने पत्ते हैं वो जा रहे हैं, नए नए पत्ते आ रहे हैं। तो गार्डन में जो है इस टाइम पे रौनक बहुत अच्छी है। तो मुझे सुबह सुबह बहुत अच्छा लग रहा था। बहुत प्यारी हवा चल रही है छत पर और पत्ते आप देखिए केली के भी कितने अच्छे हो चुके हैं। और ये मैं नया प्लांट लाई थी फ्रेंड्स, इसका वीडियो भी आपके साथ शेयर करूँगी कि मैं इसके साथ क्या एक्सपेरिमेंट कर रही हूँ, तो वो भी आपको दिखाऊँगी। और ये देखिए फ्रेंड्स, इस साइड भी जो भी मैंने प्लांट्स लगा रखे हैं उन पे सब पे कितनी सुंदर एक रौनक आई हुई है हरियाली से। और ये मेरा आलमंडा है, इसके भी फूल बहुत खिल रहे हैं। ये तो मैं बैक साइड से दिखा रही हूँ क्योंकि उस साइड जो है उधर से मेरा कैमरा भी घूम के मैं आपको दिखाऊंगी, तो उधर फूल बहुत ज़्यादा खिले हुए हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये मॉर्निंग ग्लोरी इधर मैंने लगाई थी, ये भी काफ़ी बड़ी हो गई। मैंने मॉस स्टिक इसके अंदर लगा दी थी, उसकी वजह से ये ऊपर ऐसा मैंने इसको खड़ा कर दिया है। और ये देखिए एडेनियम जो है मेरा, इसमें फिर से फ्लावरिंग शुरू हो चुकी है फ्रेंड्स। ये चौथी पांचवी बार इसमें फ्लावर आ रहे हैं, पहले के फ्लावर तो इसके ख़त्म भी हो गए। कनेर में भी अभी फिर से फ्लावरिंग शुरू हो चुकी है। और ये देखिए ये खिल भी चुका है ये वाला फूल तो। तो ये मेरी पिंक कलर वाली है फ्रेंड्स। ये अपराजिता है, अपराजिता भी बहुत अच्छे से फैल गई है, बहुत फूल आए हुए हैं इसमें। आप देख पा रहे हैं चारों तरफ फूल ही फूल, हरा ही हरा, हरियाली, बहुत अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स। और ये देखिए आप, लिली का फ्लावर भी खिला हुआ है आज, बारिश ने थोड़ा ख़राब कर दिया उसको, वरना बहुत बहुत अच्छा बड़ा साइज़ उसका खिला हुआ था। वो बड़े वाली लिली है मेरी, तो मैं आपको दिखाती। और ये देखिए फ्रेंड्स, हॉलीहॉक, हॉलीहॉक सडनली मेरा ये बड़ा हुआ है, बीच में छोटा सा था। और ये मेरा वही सर्दियों वाला है, लास्ट सर्दियों का, और अभी गर्मियों में भी फूल देने के लिए ये रेडी हो चुका है। इसमें स्टिक पे फ्लावर आ चुके हैं फ्रेंड्स और बहुत अच्छे लग रहे हैं। ये देखिए मॉर्निंग ग्लोरी, बारिश से थोड़ा ये ख़राब हो गए हैं, बाकी सुबह सुबह बहुत अच्छे खिले हुए थे। ये सारी मॉर्निंग ग्लोरी फ्रेंड्स मैंने सीड से ग्रो करी है, कोई भी मैं इसका प्लांट ख़रीद के नहीं लाई हूँ। और ये देखिए बादल कितने अच्छे हो रहे हैं फ्रेंड्स, आपको दिख रहे हैं, बहुत घने बादल आए हुए हैं। और आज पूरा संडे मुझे लगता है बरसने वाले हैं और संडे के अंदर पूरे दिन बारिश होगी, तो घर के ही मुझे काम देखने हैं, मार्केट वाले काम तो आज नहीं हो पाएंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, इस साइड से भी मैंने प्लांट्स कुछ खाली कर लिए हैं, ये दो छोड़ दिए थे। तो ये आप देख पा रहे हैं मेरा चंपा का है, ये लाल वाली चंपा है, कटिंग से मैंने ग्रो करी थी। अब ये इतनी बड़ी हो गई है कि फूल इसमें अब थोड़े दिनों में आ जाएंगे।
और ये देखिए वाइट अपराजिता है ये ये भी बहुत फैल चुकी है। जब बरसात का मौसम आता है ना फ्रेंड्स तो सारे पौधे ही बहुत अच्छे से बढ़ जाते हैं। एक्जोरा मेरा इसके पीछे थोड़ा दब गया है अब। और पोई जो है इसकी भी आप देख पा रहे हैं, बेल बहुत अच्छी चली गई है ऊपर तक। और इसकी इतनी ब्रांचेज हैं, ये एक अकेली फ्रेंड्स पोई है। ये बहुत सारे पौधे नहीं है, एक अकेला पौधा है जिसकी इतनी सारी ब्रांचेज निकली हैं। इनको मैंने रस्सी से थोड़ा ऊपर बाँध दिया है ताकि ये अलग अलग मेरे को दिखें। और आप ये देख पा रहे हैं छोटे छोटे मैंने पौधे रखे हैं और ये वाइट वाला मेरा मैक्सिकन पटूनिया, ये भी सीड से ग्रो था। लास्ट टाइम इसका मदर प्लांट था, उसके सीड से मैंने इसे ग्रो किया है। और ये देखिए कटिंग्स भी कुछ चलाई हुई हैं, कुछ मेरे पौधे हैं जो सीड से ग्रो किए हैं। तो कितने हरे भरे और कितने अच्छे लग रहे हैं। ये वो क्यारी है फ्रेंड्स, इसमें मैंने अभी मिट्टी नहीं डलवाई है, जो मैंने आपको लास्ट एक वीडियो में दिखाई थी कि इसमें मिट्टी भरवा के और मैं करूँगी, मैंने बनाई है अभी फ़िलहाल। तो इसमें मैं जो भी मेरी किचन की वेस्ट होती है वो डालती रहती हूँ और उसके ऊपर मिट्टी डाल देती हूँ, ऊपर वाली जो ये क्यारी है बड़े वाली उसमें। ये आप देखिए ये अपराजिता है, छोटी सी मेरी ये है गमला और उसमें बहुत छोटी सी अपराजिता है जिसमें आज तीन चार फूल खिले हुए हैं, बहुत सुंदर लग रहा है। ये कटिंग से मैंने गुड़हल करे थे ग्रो। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये है मेरी वो किचन वेस्ट जो मैं डालती रहती हूँ वाली क्यारी, उसमें मैंने एक भी बीज नहीं डाला है फ्रेंड्स। ये सारे वो हैं जो मेरी किचन वेस्ट में जो भी सीड्स रहे होंगे उनसे उगे हैं। तो ये पौधे मैं कहती हूँ ना कभी कभी मिट्टी भी आपको देती है। तो ये देखिए ये इस तरीके से आप देख पा रहे हैं, आम की गुठलियाँ खा के मैंने डाल दी होंगी तो उससे ही आम के पौधे निकल आए हैं। और आप देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, एक या दो नहीं है, ये चार चार पौधे निकले हैं इसके अंदर। और मुझे बड़ी खुशी हुई, मैंने कहा मैंने तो लगाए भी नहीं है, बस किचन वेस्ट जो है इसमें डालती हूँ, ऊपर से थोड़ी मिट्टी डालती रहती हूँ। तो आप देखिए एक दो और ये तीसरा है और वो वाला चौथा छोटा सा आपको दिख रहा होगा। तो ये चार फ्रेंड्स इसमें निकल आए हैं आम के पौधे। इसी में मैं थोड़ा मिट्टी का भराव और करा दूँगी कुछ टाइम बाद, तो जैसे जैसे बड़े हो जाएँगे। अभी इस क्यारी में भी मिट्टी डलेगी तो उसके बाद इसमें मेरा मन है कि हॉली हॉक जो है उसके सीड्स ग्रो करूँगी इस बारी, तो वो काफ़ी अच्छे लगेंगे बड़े बड़े। तो ये देख पा रहे हैं फ्रेंड्स कितना अच्छा लग रहा है। बारिश के बाद सब पत्ते साफ़ हो जाते हैं और चमकने लगते हैं, तो वो बूंदें बारिश की वो भी सुंदर लगती हैं। और मौसम तो आज बहुत ही सुहावना है, तो संडे का तो फ्रेंड्स मज़ा ही आ गया है। बहुत अच्छे से मेरा संडे जो है उसकी शुरुआत हुई है। तो आप देखिए कितने अच्छे से सारे फूल और सब कुछ पौधे कितने खुश हैं। तो ये भी देखिए इस साइड में अपराजिता जो है ये मैंने वाइट और ब्लू वाली मिक्स करके लगाई थी। इसी में मेरी कृष्ण कमल बेल है जो फ़िलहाल दबी हुई है क्योंकि ये अपराजिता बहुत बढ़ गई है, इसने उसको बिल्कुल दबा दिया, कुछ टाइम बाद वो निकलेगी। ये मेरा गंधराज का प्लांट है और ये मैंने सारे इंडोर इस साइड रखे हुए हैं फ्रेंड्स। तो इंडोर प्लांट भी बहुत खुश हो रहे हैं। छोटी सी अपराजिता है, इसका पहला फूल आया है आज ये। तो आप देख पा रहे हैं कितने अच्छे से हरे भरे हो रखे हैं सब। और ये हरियाली आंखों को बहुत अच्छी लगती है। तो मैंने सोचा आज गार्डन का थोड़ा सा आपको ओवरव्यू दिखाती हूँ फ्रेंड्स। तो ये देखिए इस तरीके से सारे पौधे मेरे अच्छे से चले हुए हैं। ये कुछ कटिंग्स हैं फ्रेंड्स जो मैंने इस मौसम में लगाई हैं।
एक ही गमले में दो दो तीन तीन पौधे की कटिंग भी चलाई है, क्योंकि फ़िलहाल मेरे पास मिट्टी इतनी अवेलेबल नहीं थी कि मैं सब कटिंग्स को अलग अलग चलाऊँ। तो मैंने इस तरीके से भी लगाया, आप भी लगा सकते हो, जो आपको कटिंग लगानी है आप लगाइए। जब वो चल जाती है मानसून में, उसके बाद आप उसे सेपरेट कर लीजिए। और ये देखिए फ्रेंड्स, फिडल लीफ फिग जो है वो वाला मेरा प्लांट है, कितना बड़ा हो चुका है, आप देख रहे हैं इसके पत्ते भी बहुत बड़े बड़े हो गए हैं, इसका साइज़ भी बहुत बड़ा हो चुका है। इसको मैंने बड़ा गमला दिया था, उसके बाद इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी हुई है। और ये इसका टाइम भी है ग्रोथ का, इसलिए भी। ये मेरा मनी प्लांट है और ये भी काफ़ी बड़ा हो चुका है, काफ़ी हरियाली है। आप देख पा रहे हैं इसके पीछे से खेतों का व्यू भी दिख रहा है फ्रेंड्स। और रोज़ की सी बूंदें देखिए, ये बारिश की बूंदें जब गिरी हुई हैं मनी प्लांट पे तो कितना अच्छा लग रहा है। मौसम आज आपको मैं दिखा रही हूँ, दूर दूर तक देखिए कितना साफ़ हो चुका है। सारी बिल्डिंग्स बहुत अच्छे से चमक रही हैं, दिख रही हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स सनफ्लावर, ये वाला सनफ्लावर भी मैंने सीड से ग्रो किया था और इसमें थोड़े थोड़े गैप पे फूल आते ही रह रहे हैं अभी, इसने फ्लावरिंग बंद नहीं करी है। और ये गुड़हल है जो मैंने कटिंग से चलाया था, मेरा जो बड़े वाला गुड़हल है उसी की कटिंग है फ्रेंड ये, और इस बार इसमें भी फ्लावरिंग शुरू हो चुकी है। तो एक भी काफ़ी बड़ा हो गया, जबकि इसको मैंने घड़ा काट के एक छोटे से घड़े के अंदर ही रखा हुआ है, ज़्यादा बड़ा गमला भी नहीं दिया है। तो आप देख पा रहे हैं हरियाली कितनी सुंदर लग रही है। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो अगर पसंद आया तो इसे लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ अच्छी सी जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।